Hello guys, कैसे हो आप सभी। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो, इस टाइम पे मेरे पास पोको का X4 Pro device है, जिसे कि आप Redmi का Note 11 Pro device भी बोल सकते हो। गाइस, मेरे डिवाइस के अंदर मैं project blaze की कस्टम रोम को यूज कर रहा हूं, जिसके अंदर आपको एंड्रॉइड वर्जन 14 देखने के लिए मिल जाता है। इसी के अलावा आपको सितंबर का सिक्योरिटी पैच भी देखने के लिए मिल जाता है। इस कस्टम रोम की गाइस सबसे अच्छी बात है कि आपको इसके अंदर MIUI का कैमरा देखने के लिए मिल जाता है, जो कि लाइका के ऊपर बेस्ड है। इसका जो इंटरफेस है वो आपको जी कैम जैसा देखने के लिए मिल जाता है। इसकी वजह से आपको पिक्चर्स वगैरह लेने के अंदर, वीडियोस वगैरह लेने के अंदर कोई भी प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलती। यानी कि इस कस्टम रोम के अंदर आपको कैमरा पहले से देखने के लिए मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको कोई भी कैमरा की एप्लीकेशन प्ले स्टोर से इंस्टॉल करनी नहीं पड़ेगी। इसी के अलावा गाइस, इसके अंदर आपको project blaze की काफी सारी कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। तो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक एक करके सभी फीचर्स वगैरह बताऊंगा कि क्या आपको पोको के X4 Pro device या फिर Redmi के Note 11 Pro 5G device के अंदर project blaze की कस्टम रोम को इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। गाइस, वीडियो की शुरुआत हम सबसे पहले सेटिंग्स से करते हैं। जैसे आप सेटिंग के ऊपर जाओगे तो ऊपर ही ऊपर आपको network, internet, wifi, hotspot, Bluetooth का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने अपने डिवाइस में सिम लगा रखी है जो कि 5G SIM है। मुझे कोई भी प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिल रही। ब्लूटूथ वगैरह सबसे अच्छी तरीके से कनेक्ट हो जाता है, ब्लूटूथ कनेक्ट हो जाता है, हॉटस्पॉट ऑन हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम कनेक्टिविटी के अंदर आपको देखने के लिए नहीं मिलती। उसके बाद में गाइस आपको डिस्प्ले का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। अब आप एक बात का ध्यान रखना, चाहे आप डिस्प्ले के ऑप्शन के ऊपर जाओ, चाहे आप साउंड के ऑप्शन के ऊपर जाओ, चाहे आप बैटरी के ऑप्शन के ऊपर जाओ, आपको यहाँ ऊपर की तरफ सब में एक एनिमेशन देखने के लिए मिल जाती है, जो कि मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। ये देखो, सबके अंदर आपको एक एनिमेशन देखने के लिए मिलती है, जो कि दिखने में काफी ज्यादा अच्छा लगती है। अब गाइस डिस्प्ले की बात करें तो इसके अंदर आपको ऑटो ब्राइटनेस सक्सेसफुली वर्किंग देखने के लिए मिल जाती है। डार्क मोड का ऑप्शन है जो कि सक्सेसफुली वर्क करता है। नाइट लाइट का ऑप्शन है जो कि सक्सेसफुली वर्क करता है। आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगी। कलर्स का भी ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर जाके आप अपने डिवाइस में कलर्स वगैरह को चेंज कर सकते हो, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। इसी के अलावा गाइस आपको आपके डिवाइस में रिफ्रेश रेट कौन सा चाहिए, 120 हर्टेज का या फिर 60 हर्टेज का, वो भी आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। यानी कि आपको डिस्प्ले के अंदर कोई भी प्रॉब्लम या फिर बग्स वगैरह देखने के लिए नहीं मिलते। उसके बाद में गाइस आपको वॉलपेपर एंड स्टाइल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। अगर हम वॉलपेपर्स की बात करें तो आपको सारे वॉलपेपर्स देखने के लिए मिल जाते हैं। पिक्सल वाले वॉलपेपर भी यहाँ पर है, यानी कि आपको वॉलपेपर्स वगैरह के अंदर कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलती।
आपको एआई वॉलपेपर का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यानी कि आप एआई की मदद से खुद वॉलपेपर बना सकते हो। जो पिक्सल के अंदर न्यू एमोजी वॉलपेपर्स आए हैं वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है, आप भी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। उसके बाद में गाइस अगर हम और बात करें तो आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन की कुछ कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि आपको डायनेमिक क्लॉक वगैरह चाहिए या फिर नहीं चाहिए। अगर आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर कोई नाम वगैरह लिखना है तो उसको भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि वर्किंग है, कोई भी प्रॉब्लम इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिलती। लॉक स्क्रीन के ऊपर आपको काफी सारी क्लॉक फॉर्मेट देखने के लिए मिल जाती है, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। आपको अमाउंट थीमिंग के भी ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं, सारे के सारे वर्किंग है। होम स्क्रीन की बात करें तो आपको यहाँ पे ग्राइंड वगैरह कैसा चाहिए उसका ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। जो आइकॉन है वो थीम्ड वाले चाहिए या फिर नहीं चाहिए उसका भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिसका प्रीव्यू ऊपर दिखा देता है, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। उसके बाद में गाइस आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर जाके आपको पता आप अपने डिवाइस की साउंड वगैरह रिंगटोन वगैरह को चेंज कर सकते हो। लेकिन इसके अंदर आपको वाइब्रेशन वगैरह के भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। आपको स्क्रीनशॉट का साउंड चाहिए नहीं चाहिए, चार्जिंग का चाहिए, उसका ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। एक एक्स्ट्रा फीचर देखने के लिए मिलता है क्लियर स्पीकर का, जिसे ऑन करने के बाद आप, आपके स्पीकर के अंदर बीम की आवाज सी आती है और आपका डिवाइस के अंदर जो रेत वगैरह है स्पीकर में वो निकल जाती है। ये सक्सेसफुली वर्किंग है, मैंने ट्राई करके देखा, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद में गाइस आपको बैटरी का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो मैंने डिवाइस को फुल यूज किया है। अगर नॉर्मल बैटरी की बात करें तो आपका जो डिवाइस है वो आपका एक दिन आराम से निकाल देगा। चाहे आप अपने डिवाइस में गेमिंग वगैरह करके देखो, चाहे आप अपने डिवाइस को नॉर्मल यूज करो, आपका डिवाइस लगभग छह घंटा, सात घंटा, पांच घंटा इन तीनों चीजों के बीच में बैटरी बैकअप दे देगा, चाहे आप कितना भी हैवी यूज इसको कर लो। उसके बाद में गाइस आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर वाली एनिमेशन भाई लाजवाब है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। इसके अंदर जाके आप अपने डिवाइस में सभी नोटिफिकेशन को कस्टमाइज कर सकते हो कि आपको बबल्स वाली नोटिफिकेशन चाहिए नहीं चाहिए, कौन सी ऐप से नोटिफिकेशन चाहिए, कौन सी ऐप से आपको ऊपर की तरफ नोटिफिकेशन चाहिए, सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि वर्किंग है। उसके बाद में आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर अगर आपको अपने डिवाइस में किसी ऐप को दो करना है, यानी कि क्लोन ड्यूल ऐप वगैरह बनाने हैं, तो उसका ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि वर्किंग है, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद में गाइस आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखो फिंगरप्रिंट मैं लगाता हूं, सक्सेसफुली वर्किंग है, फास्ट है। फेस अनलॉक आपको ट्राई करता हूं, ये मैंने डिवाइस को ऑन किया, मेरा फेस दिखाता हूं। जैसे कि आप सभी ने देखा, जैसे ही मैंने मेरा फेस दिखाया डिवाइस एकदम से ऑन हो गया। तो गाइस आपको सुपर फास्ट देखने के लिए मिल जाते हैं फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक, दोनों के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद में गाइस आपको कोई एक्स्ट्रा फीचर इसके अंदर देखने के लिए नहीं मिलता। स्टोरेज का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे देखो ऊपर की तरफ यहाँ पर भी एनिमेशन है। अगर सिस्टम की बात करें तो आपका जो सिस्टम है वो इक्कीस जीबी की स्टोरेज लेता है, जो कि ठीक ठाक बात है। इसके बाद में गाइस आपको सिस्टम का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर जाके आप अपने डिवाइस की लैंग्वेज वगैरह को चेंज कर सकते हो।
गेस्चर्स वगैरह का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं कि पावर बटन, वॉल्यूम बटन को आप प्रेस करो तो क्या कुछ होना चाहिए, उसके भी ऑप्शंस वगैरह देखने के लिए मिल जाते हैं। इसी के अलावा आपको सिस्टम यूआई ट्यूनर का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है। अब गाइस इसके अंदर आपको काफी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि ब्लेज हाउस के अंदर है। इसके अंदर जाके आप अपने डिवाइस में थीम को चेंज कर सकते हो, स्टेटस बार को चेंज कर सकते हो, क्यूएस पैनल को चेंज कर सकते हो और भी काफी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। तो एक एक करके मैं आपको कुछ ऑप्शंस बता देता हूं। अगर आपको सबके ऊपर वीडियो चाहिए कि सारे ऑप्शंस मैं आपको बताऊं तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता देना, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। सबसे पहले थीम की बात करें तो इसके अंदर आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलता है जो सेटिंग बार है वो आपको android 14 वाला चाहिए या फिर android 12 वाला। तो मैं android 14 को यूज कर रहा हूं क्योंकि वो बढ़िया है। उसके बाद में आपको अपने डिवाइस में फॉन्ट वगैरह कैसा चाहिए, आपको जो स्टेटस बार के अंदर ये ब्लूटूथ हॉटस्पॉट वाले आइकॉन है वो कैसा चाहिए उसको चेंज करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। अगर आपको अलग से चेंज करना है कि, कि वाईफाई का आइकॉन अलग हो, उसके अलावा सिग्नल का आइकॉन अलग हो तो आप वो चेंज कर सकते हो। आइकॉन शेप कैसी चाहिए ये देखो उसके भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, यानी कि आपको आपके ऐप स्क्रीन के ऊपर जो आइकॉन है उनका शेप कैसा चाहिए उसके भी काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। नेव बार अगर आप यूज करते हो तो उसके अंदर भी काफी सारे ऑप्शन है कस्टमाइजेशन करने के। उसके बाद में आपको क्यूएस पैनल का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जिसके अंदर जाके अगर आपको आपके डिवाइस में डाटा कौन सी स्पीड से चल रहा है वो देखना है तो उसका ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आपको क्लॉक किस साइड में चाहिए, इस साइड में या फिर इस साइड में, उसका ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्लॉक के अंदर आपको अगर कोई कलर चाहिए जैसे कि मैंने ऑन कर रखा उसको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्लॉक के साइड में आपको एक लोगो देखने के लिए मिल रहा है मार्वल का, जो कि आयरन मैन का है। यहाँ पर आपको काफी सारे आइकॉन्स वगैरह चेंज करने के ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। आप चाहो तो किसी को भी ऑन कर सकते हो। आपको सिंपली लोगो के ऑप्शन के ऊपर जाना और आपको यहाँ पे काफी सारे लोगो वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। मैंने चेंज किया और वो सक्सेसफुली वर्किंग है। इसके बाद में गाइस आपको और काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि फोर जी आइकॉन आपको चाहिए या फिर नहीं चाहिए, कलर्ड आइकॉन्स यानी कि नोटिफिकेशन वगैरह आती है तो यहाँ पे आपको कलर वाली नोटिफिकेशन चाहिए या फिर नहीं चाहिए, उसके काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। उसके बाद में गाइस आपको क्यूएस पैनल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर जाके आपके डिवाइस के अंदर जो क्यूएस पैनल है आपको इधर वाली रो के अंदर कितने कॉलम चाहिए, ऐसी रो के अंदर कितने कॉलम चाहिए, स्लाइड बार आपको ऊपर चाहिए नीचे चाहिए, उसके काफी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। उसके बाद में आपको लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर क्लॉक कैसी चाहिए काफी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। आप चाहो तो इससे यहाँ से चेंज कर सकते हो। आपको यहाँ पर उसका एक प्रीव्यू देखने के लिए मिल जाएगा। मैं आपको लॉक स्क्रीन दिखा देता हूँ, ये देखो कुछ इस प्रकार से वर्क कर जाती है। उसके बाद में गाइस आपको और भी ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि क्यूएस पैनल है वो आपको लॉक स्क्रीन पे देखना है या फिर नहीं, उसका ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आप अगर अपने डिवाइस में सॉन्ग वगैरह को प्ले करते हो तो नीचे की तरफ में आपको एक एनिमेशन देखने के लिए मिलती है बीट की, वो आपको चाहिए या फिर नहीं चाहिए, वो चाहिए तो कैसी चाहिए, उसका भी कस्टमाइजेशन करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद में गाइस आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं इस कस्टम रोम के, जैसे कि आपको आपकी गूगल की जो फोटोज वाली एप्लीकेशन है उसके अंदर अनलिमिटेड स्टोरेज का ऑप्शन चाहिए या फिर नहीं चाहिए बिना रूट के, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग है, कोई भी इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर आपको एफपीएस के भी ऑप्शन देखने मिलते हैं। अगर आपको आपकी गेमिंग के अंदर हाई एफपीएस को इनेबल करना है तो वो भी सक्सेसफुली वर्किंग है। इसी के अलावा गाइस आपको एक ऑप्शन और देखने को मिल जाता है कि आप अपने किसी भी एप्लीकेशन के अंदर स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जैसे कि कोई बैंकिंग एप्लीकेशन हो गई या फिर क्रोम के अंदर निगनेटो मोड हो गया, उसके अंदर अगर आपको स्क्रीनशॉट वगैरह लेना है तो आप वो भी कर सकते हो, जो कि काफी अच्छा ऑप्शन है। बाकी गाइस अगर हम बात करें तो आपके इसके अंदर कोई भी ब्लोटवेयर देखने के लिए नहीं मिलता। जितनी भी डेली लाइफ वाली एप्लीकेशन है मैंने खुद यूज की है, खुद इंस्टॉल की है, आपको इसके अंदर कोई भी लैग वगैरह देखने के लिए नहीं मिलता। बाकी गाइस अगर आपको ये कस्टम रोम आपके Poco X4 Pro device या फिर Redmi का Note 11 Pro device के अंदर इंस्टॉल करनी है तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना कि आपको ये कस्टम रोम कैसी लगी। अगर आपको किसी और कस्टम रोम का रिव्यू चाहिए तो भी आप मुझे नीचे कमेंट करके बता देना, मैं आपके लिए वीडियो जरूर बना दूंगा। तो गाइस अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा।